हमारा उद्देश ये है कि हरियाना में हर किसान को उसका हक मिलना चाहिए, हर व्यापारी को उसकी व्यापार सुनिश्चित होनी चाहिए, हर बच्चे को अच्छी सिक्षा मिलनी चाहिए, हर परिवार को स्वास्त मिलना चाहिए और एक ब्रश्टा चार मुक्त अच्छा हरिय इस देश की पूर्ती के लिए हम चुनाव लड़ेंगे, चुनाव जीतेंगे, सरकार बनेगी और जिस तरीके से हमने दिल्ली में काम किया, पंजाब में काम कर रहे हैं, उसी तरीके से हरियाना को भी विकास के रास्ते पर लेख रहे हैं। नहीं कर सकते, हमें पानी चाहिए, हरियाना को पानी चाहिए, दिलाओ पानी, पंजाब को पानी चाहिए, हमें पानी चाहिए, दिलाओ पानी, केंदर सरकार की जिम्मेदारी है पानी दिलाने की, केंदर सरकार के पास जाकर आप पूछिए कि भाई पानी दिलाने में आप वि पूरी पूरी मिलती है ना ही किसानों की पूरी फसल की खरीदी हो रही है आज मंडी पे जाके देखो मंडी में दो दिन पहले बारिश हुई थी सारा फसल सड रहा है ये किसान के ही तैसी होंगे खटर साहब ने किसानों की उपर जो जुल्म किया दिल्ली के बॉर्डर पे क्या पूरी दुनिया भूल गई है इनके किसानों की बात करने का कोई अधिकार नहीं है आम आदमी पार्टी की सरकार है जहां पर भी बनती है इमानदारी से काम करते हैं दिल्ली में हम काम किये जनता ने मेंडिट दिया पिन्जाब में काम कर रहे हैं, पिन्जाब में एन्डेट दे रही है, हर्याणा में इस बार सरकार बनाएंगे और इन के गंधे राजनीती के track पे फसना नहीं है, इस बार जनता को बदलाव चाहिए और जनता को आम आदमी पार्टी के रूप में बदलावावादे है